अब वैश की जिविका बिश्य सुरूप से बता रहे हैं क्रिशी वाडिज्य गो रक्षा कुशीदम तूर्जमुच्यते वार्ता चतुर विधा तत्र वयम गो विक्त यो निशम क्रिशी वाडिज्य और गवों की रक्षा यह तीन जिविका के साधन है वैश्यों के लिए और इन तीन से काम नो चले किसी हालत में तो कुशीदम सूद लेना चौथी जिविका है कुशीदम तूर्जमुच्यते सूद लेना इसको चौथी बृती कही गई है सूद लेना बहुत अधम जिविका है वो पाप खाने के बराबर ही है वास्ता में इसलिए इसको तूर्ज चौथी बृती कहा गया है कृशी कृशी यदि अच्छे धन से होगी तो सारा संसार सुखी रह सकता है प्रयाप्त अनुत्पन हो, फानुत्पन हो, सबजियां उत्पन हो और गुरक्षा गायों की यदि रक्षा होगी इस रक्षा तो उसे प्रजाप्त दूद, धढ़ी, घी अधी होगा जिसकी बहुत जरूरत है इस अनुत्पन पर आज के जुग में कोई गो रक्षा करने वाला नहीं है गायों की हत्या करने वाले जंजन भरे पड़े हैं लेकिन रक्षा करने वाले नहीं है ऐसा वास्तर में मनुष्यों कर दिया गायों के पोशन के लिए ना घास रहा ना ब्रिक्ष रहा कुछ नहीं गाय रखना भाल हो गया मसिनिरी ने ऐसा काम बिगाड़ा एक ट्रेक्टर आ दिने कि बायलों की कोई पुछ ही नहीं है लगता है कि उनको जीने का कोई अधिकार नहीं है उनका कोई उप्योगिता नहीं है उनकी पहले हमनों के होसमें लोग बायल रखते तो किछना प्यार से अच्छा से खिला पिला आज बायलों को लगता है कि इस दुनिया में जीने का कोई हख ही नहीं है यंकि उनके लिए कोई काम नहीं है एक दिन ऐसा समय आएगा कि मनूशियों में कुछ लोग ऐसा सम्झेटा कि अननी मनुस्यों को जीने का अधिकार नहीं है. इनको मर जाने, चाहे चाहे लोग, कोई उपाइ करो. यही कहेंगे. और कर ही रहे हैं, लोग दो हमकिते हैं, नहीं करने मनुस्यों का भुट बरा भार हो गया है, जितना संतानुत्पन करो ये करो ये करो लेकिन ये लोग संख्यान ना परहा है ये समसार में हो रहा है पर एक दिन ऐसा आएगा कि एक बर्ग को ही कहा जाएगा कि तुमको जिने का अधिकार नहीं है तुम मरो चाहे भोजन के बिना मरो चाहे हम मार देते हैं तुमको जैसे बैलों को मारा जा रहा है, गववों को मारा जा रहा है, तो उस दिन मनुस्यों को मारा जाएगा और मार ही रहे हैं, गर्व में बच्चों की हत्य करना क्या है, मारना नहीं है गर्व में ही मनुष्य को मताने दो कोई बीस दे करके या कोई सुई दे करके जैसे तैसे गर्व पात या गर्व स्राव किसी तरह नस्ट करो अगर कहीं कहीं तो ऐसा होता कि जन्म ले लिया बच्चा तो जन्म लेने के बाद मार दो इंजेक्शन दे करके जैसे तैसे यह हो ही रहा है पर एक दिन प्रकट मारा जाएगा इनको जिने का अधिकार नहीं है और तब प्रकृति बदला लेगी पूरे मनुष्यों को जिने का अधिकार नहीं है प्रकृति मारेगी भुकम्प द्वारा या और द्वारा अती ब्रिष्टी, अती गर्मी, भुखमरी होगी, और इदसा आएगी भागवत में लिखा गया है, बहुत दुर्दसा होगी, और इस दुर्दसा का मूल करण है गवों की असरक्षा, गायों पर ध्यान नहीं है बिलकुल, इतना लोगों ने महंगा कर दिया सब चिज़, पुवाल महंगा, पुवाल पहले बैलों के खूल से नरम हो जाता था दौरी करने से, अब ट्रेक्टर से दाया जाता है, उपस्मों को खाने मों कितना कठोर पड़ता है, लेकिन क्या करें, किसी तरह से भूख की जौला संत कर रहे हैं, खा रहे हैं, और यह रिघास देखन को नहीं मिल रही है, गोंगों की रक्षन नहीं होगी, तो मानों की रक्षन नहीं हो पाएगी, मनुष्य को मरना पड़ेगा ऐसे हैं, तो यह वैश्य का धर्म है, कि गो रक्षा करें, गोंगों की संख्या बढ़नी चाहें, समिर्दी होनी चाहें, और क्रिशी और व्याप एक जगह की बस्तु को दुसरे जगह पर ले जाकर के बेचना वहां के बस्तु यहां लाना, लोगों को सुविधा हनी चाहिए, ब्यापार द्वारा, कि जीवन के आवस्यक छीजों को आसानी से ले सकें, और ये जीविका होती है, बैसे बर्ग की, इसे उनकी जीविका चलती किसी किसी की लाइसा है कि अगर जीविका ऐसे न चले, तो सूद ले सकता है, बैसे, कोई ब्राभन सूद नहीं ले सकता है, छत्रीय नहीं ले सकता है, बैसे को सूद लेने का अधिकार है, लेकिन किस अस्थिती में जब तीनों वारता फेल हो जायता हो, तीनों से पोशन न होता हो परिवार का तब उस्थ ले सकता है अगर उसके परिवार के अस्थिति ठीक है चल रहा है तो सूद नहीं लेने चाहिए सूद लेने क्या है मान ले जिए हम एक किलो खाते हैं तो एक गरीब आजमी से हमकर सूद लेते हैं उसका डेढाले आसवाई लेए। इसका मतलब हम एक लोग खाय और गरीब होने कणा और अज़ेड़ किलोग खाया। यही है न मीध, जब हमको समवर्थ रहे तो हम कम खा रहे रहे हैं और ऐसे बेक्ति को की बहुत दुलगति होती है